हेलो एवरीवन, आज मैं लेके आ रहा हूँ आप लोगों के लिए नेक्स्ट MCMD के क्वेश्चंस, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम बेसिस पे बनाए गए हैं और ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे, तो कोशिश करिए कि पूरी वीडियो को देखिए, ठीक है। और बाकी अपने सब्जेक्ट्स के MCQ के जो भी, ठीक है, लेक्चर हैं, हमने अपने इसी यूट्यूब चैनल पे प्रोवाइड कर रखे हैं, वहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। अब मैं बात करूँ यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन पे। फर्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि इन PERT analysis event means, ठीक है, इवेंट का मतलब क्या होता है। किसी भी, अगर हम कोई काम कर रहा हूँ, ठीक है, अगर मेरा कोई प्रोजेक्ट है, उस प्रोजेक्ट को करने के लिए, ठीक है, जितनी इंस्टेंस ऑफ टाइम, मतलब कि जो काम स्टार्ट, ठीक है, किसी काम का स्टार्ट होना, ठीक है, और उसकी फिनिश होना, मतलब कि किसी एक्टिविटी का स्टार्ट होना और उसकी फिनिश होना, जो हमारे इसके बीच की घट-, घटनाएँ होती हैं, वही हमारा यह इवेंट होते हैं, वही हमारी इवेंट होती है, ठीक है। ये तो हमारा इसके कहने मतलब है कि जो भी पर्ट में एनालिसिस में इवेंट का मतलब क्या होता है कि किसी एक्टिविटी का स्टार्ट होना या उसकी फिनिश होना, ये हमारा क्या बतलाता है, ये हमारा इवेंट बताता है, ठीक है। तो यहाँ से हम देखें ऑप्शंस में तो कह रहा है, पहला ही ऑप्शन कह रहा है स्टार्ट ऑफ फिनिश ऑफ टास्क, ठीक है, इवेंट का यही मतलब हो जाता है। अब मैं बात करूँ नेक्स्ट, यहाँ कह रहा है कि पर्ट के विश्लेषण में घटना इवेंट का मतलब एक कार्य का प्रारंभ और अंत होना ही होता है। और पर्ट का मैंने आपको पत-, बता चुका हूँ कि पर्ट का बहुत ज़्यादा इसका फुल फॉर्म पूछा जाता है, ठीक है, ये पूछता रहता है कि इसीलिए मैं हर बार जो भी लेक्चर आ रहा हूँ हर बार पर्ट का फुल फॉर्म बता रहा हूँ, क्योंकि ये मैक्सिमम एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो पर्ट का फुल फॉर्म दोबारा बता रहा हूँ, पर्ट का फुल फॉर्म होता है प्रोग्राम, ठीक है, इवैल्यूएशन एंड रिव्यू टेक्निक, ठीक है, रिव्यू टेक्निक होती है। ये क्वेश्चन को आप कई बार लिखते रहें, ठीक है, कि याद हो जाए, जिससे कि आपको एग्जाम में ज़्यादा दिक्कत ना हो क्वेश्चन सॉल्व करने में। अब मैं बात करूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो मैं यही क्वेश्चन जब कल मैं पूछ रहा था तो मेरा कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम था, तो इसलिए मैं इस वीडियो इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करा सका। तो ये क्वेश्चन आज मैं दोबारा लेके आ रहा हूँ। ये क्वेश्चन में क्या क्या रहा है कि टाइम कास्ट एनालिसिस में, ठीक है, कास्ट स्लोप को डिफाइन करो, ठीक है। तो इसका जो ये फार्मूला तो कौन सा होता है, तो मैंने कल आप लोग को बताया था कि जब हम बात करें, ठीक है, अगर हम जब बात कर रहे हैं कि इसमें टाइम कास्ट के क्वेश्चन हैं, ठीक है, तो जो यहाँ पे जब हम ग्राफ बनाते हैं टाइम कास्ट के लिए, ठीक है, तो कास्ट स्लोप में हमारा क्या था, ये वाला मैंने बनाया था आपको, ऐसे स्लोप था, ठीक है, डायरेक्ट कास्ट का ग्राफ बनाया था। तो इधर हम क्या करते हैं, डायरेक्ट कास्ट शो करते हैं, जो प्रत्यक्ष लागत होती है। इधर क्या मैंने टाइम को शो किया था, ठीक है। तो मैंने बताया था कि एक यहाँ होते हैं, मैं यहाँ, ठीक है, और ये वाली ग्राफ ऐसे बनती है। तो अगर मैं ये वाली ग्राफ की बात करूँ, ठीक है, मैं इस वाले ग्राफ की बात कर रहा हूँ, जब मैं इस वाले बात की बात करूँ तो यहाँ मैंने बताया था कि ये क्रैश कास्ट होता है और इस वाले को बताया था ये नॉर्मल कास्ट होता है, ठीक है। फिर मैंने यहाँ बात किया था कि ये वाला क्या होता है आपका क्रैश टाइम होता है और ये आपका क्या होता है नॉर्मल टाइम होता है, ठीक है। अब मैं यहाँ बात करूँ इन सारे चीज़ों को, तो जब मैं इन्हें कास्ट स्लोप डायग्राम बनाऊंगा, जो ये मेरा ऐसे जब कास्ट स्लोप डायग्राम बनेगा, इसे मैं अप्रॉक्स में एक लीनियर एक्सपेंशन में मान के चलता हूँ, ठीक। तो जो मैं लीनियर एक्सपेंशन में मान के चलूँगा तो इसका जो फॉर्मूला होगा, ठीक है, वो इसका फॉर्मूला आ जाएगा इसका क्रैश, ठीक है, क्रैश कास्ट माइनस नॉर्मल, ठीक है, normal cost divide by normal time, ठीक है, ये वाले इस वाले का इससे मतलब घटाएंगे, ठीक है, माइनस करेंगे और इस वाले कास्ट वैल्यू को नॉर्मल टाइम से घटाएंगे, तो इसके डिवाइड डिवाइड करेंगे और इसके बाद इस वाले को टाइम को इससे डिवाइड कर देंगे। तो फिर जब मैं डिवाइड करूँगा तो ये हो जाएगी कास्ट, ठीक है। तो होता क्या है कि मैं यहाँ बात कर रहा हूँ कि जो सीसी नॉर्मल कास्ट, ठीक है, क्रास्ट कास्ट हो गई है, क्रैश कास्ट हो गई और नॉर्मल कास्ट डिवाइड बाई करेंगे normal time minus normal cost no crash time, ठीक है। ये जो होती है फॉर्मूला यही होता है हमारा कास्ट स्लोप का क्वेश्चन होता है। इस पर आपके क्वेश्चन दे देंगे, ठीक है, और फिर ये पूछ देगा कि इसको कास्ट स्लोप की वैल्यू बताओ। तो यहाँ से हम देखेंगे ग्राफ में तो हमारा आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, ठीक है। अब मैं आता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये मैंने आपको बता रखी हैं कि कैसे इसके फॉर्मूले दिए रखे हैं, ये इसका फॉर्मूला है, ठीक है। अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन में ये मैंने एक रूल नंबर, ठीक है, ये रूल नंबर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं कि ये कैसे हमें इसे शो करने हैं। मान लो अगर कोई प्रोजेक्ट हो रहा है तो उस प्रोजेक्ट में क्या क्या एक्टिविटी है, इन सारी एक्टिविटी को आप नंबरिंग करनी होते हैं। कई बार क्या होता है कि एग्जाम में पूछ देता है कि इन्हें नंबरिंग करिए और इसे ब्लैंक कर देता है। तो जब ब्लैंक कर देगा तो आपको नंबरिंग करने के लिए क्या क्या करने होंगे, कैसे कैसे नंबरिंग करने होंगे, ये इसके रूल हैं। जो इसको रूल को नाम दिए हैं वो उनका नाम था फलकर्सन, ठीक है, इसे नाम दिए हैं फलकर्सन्स, ठीक है, इसे कई बार फलकर्सन्स रूल भी कहते हैं। तो फलकर्सन्स रूल ने इन्होंने बताया कि कैसे हम अपने प्रोजेक्ट के एक्टिविटी और इवेंट को हम डिनोट करेंगे। तो ये तो हमारी एक्टिविटी है, जानते ही हैं, ये वाली एक्टिविटी होती है और ये वाली हमारे इवेंट के शो करते हैं। तो इन्हें नंबर कैसे करेंगे, तो नंबर्स करने के कुछ रूल बताए गए, उन्हीं रूल को मैं यहाँ बात करूँगा, ठीक है। अब मैं बात करूँ कि इन नंबरों को शो करने का, तो मेरा नंबर अब मैं यहाँ एक बड़े डायग्राम में बना रहा हूँ, यहाँ मेरा ये हो गई, फिर इसके बाद मैं ये बना रहा हूँ, ठीक है, ये बना रहा हूँ, फिर मैं ये इसको ऐसे बना रहा हूँ यहाँ पे, फिर यहाँ से ये ऐसे बनी है, इसी को मैं डिनोट कर रहा हूँ, ठीक है, इसी को बड़े डायग्राम में बना रहा हूँ कि आप लोगों को दिक्कत ना हो।
ये यहाँ हो गई, इसके बाद फाइनल एक्टिविटी यहाँ हो गई। ये सारे एरो जितने भी बनेंगे ये सब प्रोसीड होंगे, ठीक है, आगे ही प्रोसीड करते जाएंगे ये डायग्राम एरो, ठीक। अब मैं बात करूँ नंबर्स करने के, तो जब भी हम नंबर्स की बात करेंगे, यहाँ एक ध्यान दें, एक यहाँ से भी एक यहाँ गई है एक्टिविटी। अब जब मैं बात करूँगा इस वाले की, तो इस वाले की एक्टिविटी को मैं शो करने के लिए क्या करूँगा, मैं शो कर रहा हूँ इस कलर से। अब मैं जब इनको शो करने की बात कर रहा हूँ तो मैं क्या करूँगा, पहले एक नंबर दूंगा, जो भी मेरी एक्टिविटी होगी, ये मेरी एक नंबर हो गई। अब मैं जब आगे बढ़ूँगा अपने प्रोजेक्ट को, तो मैं जो भी आगे प्रोसीड करूँगा तो उस पर नंबर देता चलाऊँगा, दो, ठीक है। दो के बाद अब मैं देखूँगा, अब मान लो मैं आगे बढ़ रहा हूँ तो यहाँ मैं तीन कर सकता हूँ, या मैं यहाँ तीन कर सकता हूँ, या मैं यहाँ तीन कर सकता हूँ, ठीक है। थर्ड एक्टिविटी मैं यहाँ शो कर सकता हूँ ना। तो मैं इन्हें शो करने का तरीका, ये रूल जो बताया गया है, हम कभी भी, ठीक है, जो प्रोजेक्ट डायरेक्ट आगे बढ़ती है उन्हें कभी शो नहीं करते हैं। हम उन्हें शो करते हैं जो हमारे साथ चल रही एक्टिविटी होती है, उसके बाद जब नंबरिंग करते हैं जो एक्टिविटी तो उन्हें शो करते हैं। तो मैं यहाँ तीन नहीं शो कर सकता, ना ही यहाँ शो कर सकता, क्योंकि अभी मेरी एक्टिविटी इसके साथ चल रही है नहीं, तो मैं इस वाले को शो करूँगा, इस तीन नंबर को शो करूँगा। अब मैं बात करूँ नेक्स्ट वाले पे, ठीक है। अब मैं इन्हें हटा देता हूँ, मेरे तीन नंबर एक्टिविटी शो हो गई। अब मैं बात करूँ अपने नेक्स्ट को, अब नेक्स्ट पे जब जाऊँगा तो यहाँ से मैं जब शो करूँगा, ठीक, तो जब मैं यहाँ से आ रहा हूँ ये वाली प्रोजेक्ट अभी डायरेक्ट यहाँ से जा रही है ना एक प्रोजेक्ट एक्टिविटी, फिर इसके बाद इस वाली की एक्टिविटी ये भी साथ ही में आ रही है, तो मैं यहाँ ना जाके डायरेक्ट मेरी अभी इसके साथ चलने वाली एक्टिविटी को ही मैं शो करूँगा। तो यहाँ मैं क्या शो कर दिया, चार नंबर, ठीक है। अब मैं बात करूँगा इसके साथ में, इसके साथ में एक इधर जा रही है और एक एक्टिविटी इधर आ रही है, लेकिन इस एक्टिविटी में एक और एक्टिविटी इससे इसके साथ जुड़ी जा रही है, तो मैं इसके साथ वाले को न लेके इस वाले को ले चलूँगा फाइनल वाले पे। तो मैं यहाँ भी पाँच शो करता हूँ या मैं यहाँ भी पाँच वाले नंबर को शो कर सकता हूँ, ये दोनों में बात कर सकते हैं। लेकिन अगर यही ये वाली एक्टिविटी डायरेक्ट यहाँ आके कंप्लीट हो रही है, ये भी एक्टिविटी इधर, ये वाली एक्टिविटी यहाँ से नहीं जुड़ी है ना, तो मैं इस वाले को पाँच वाले को लेकर चलूँगा, ठीक है, और इस वाले को मैं हटा दूँगा। मतलब कि मेरा एक्टिविटी अब कौन सी हो जाएगी, ऊपर वाली हो जाएगी, और ये वाली अब मेरी इसके बाद वाली एक्टिविटी क्या हो रही है, जो यहाँ कंप्लीट, जो इस वाले से जुड़ी हुई है डायरेक्ट, तो मैं बात करूँगा इस वाले की, तो ये वाली वाली एक्टिविटी मेरी हो जाएगी छः नंबर की, ठीक है, सॉरी ये हो जाएगी, ये वाली हो जाएगी छः नंबर। इसके बाद फाइनल मैं क्या कर दूँगा, इसे सात वाले नंबर को एक्टिविटी को शो कर दूँगा। ये कई बार आपकी नंबरिंग पूछी रहती है और आपका MCQ है तो MCQ में ये ऑप्शन में दे देगा, ठीक है, शो करने को। तो आप अपने जो भी मैं यहाँ रूल बता रहा हूँ इन्हीं रूल के अकॉर्डिंग आपको शो करने हैं। कभी भी आप जो भी काम करेंगे जो एरो के साथ बनती जाएगी, जो उसके साथ प्रो, प्रोग्रेस होता रहेगा, उन्हीं को नंबरिंग करते चले जाएंगे आगे, ठीक है। कोई भी नंबर पीछे नहीं आएगी, सब कंटिन्यूस आगे ही बढ़ते जाएंगे पहले नंबर्स, ठीक है। अब मैं आता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन में।
अब मैं बात करूं अगर अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करने से पहले मैं देख रहा हूं कि मेरे और क्या इसमें प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। अब मेरे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं और बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है मेरा कि ये बताइए टाइम विच, ठीक है, कह रहा है time by which the completion of an activity can be delay without affecting the start of the succeeding activity. कह रहा है कि कोई time by which completion of an activity can be delay without affecting the start of the succeeding activity, बिना मैं किसी, ठीक है, मेरे आगामी जो भी मेरे नेक्स्ट एक्टिविटीज होने वाली है उसको बिना अफेक्ट किए, बिना डिले किए मैं कौन सा इसमें से, ठीक है, टाइम ले सकता हूँ मेरे, ठीक है। यहाँ जो फ्लोट, फ्लोट ही मेरा जो फ्लोट होता है ना, अब मैं एक्सप्लेन करूँ अगर अपने ऑप्शंस में, ठीक है, तो ये जो फ्लोट होते हैं ये ही फ्लोट जो मैक्सिमम टाइम ड्यूरेशन होते हैं, ठीक है, किसी काम को करने के लिए जो एक्स्ट्रा टाइम अवेलेबल होती है, ठीक है, वही होती है हमारी फ्लोट। फ्लोट क्या होती है, जो भी हमारा एक्स्ट्रा टाइम अवेलेबल होता है किसी प्रोजेक्ट को करने के लिए, एक्स्ट्रा अवेलेबल टाइम। कई बार क्वेश्चन में पूछेगा कि फ्लोट मीन्स और दे देगा ऑप्शन में, तो जो भी एक्स्ट्रा टाइम की बात कर रहा है, जो भी ऑप्शन वही होगी मेरी फ्लोट होगी। तो जो भी एक्स्ट्रा अवेलेबल टाइम होता है किसी प्रोजेक्ट को करने के लिए बिना अफेक्ट किए उस कंप्लीशन टाइम में, ठीक है, जितने उसकी फिक्स टाइम दी गई है उसको बिना अफेक्ट किए ही जो हम प्रोजेक्ट को जो टाइम गिवन दी गई होती है वही होती है हमारी फ्लोट। तो अब मैं यहाँ बात करूँ फर्स्ट ऑप्शन की, तो फर्स्ट ऑप्शन की बात करूँ क्या कहता है, यहाँ बात करूँ अगर टोटल फ्लोट की, टोटल फ्लोट वो फ्लोट होती है, ठीक है, जो उसकी सक्सीडिंग एक्टिविटी होती है। जैसे कि अगर कोई प्रोजेक्ट है, ठीक है, ये प्रोजेक्ट है मेरा, ये अगर मैं ये प्रोजेक्ट है तो इस वाले को बिना अफेक्ट किए इस वाले को मेरा मैक्सिमम टाइम जो अवेलेबल होता है कार्य को करने के लिए, वही होती है हमारी टोटल फ्लोट होती है। अब कह रहा है बी ऑप्शन, बी ऑप्शन कह रहा है इंटरफेयरिंग फ्लोट। इंटरफेयरिंग फ्लोट होती है जो बिना इतनी मैक्सिमम टाइम, ठीक है, इतनी मैक्सिमम टाइम अवेलेबल होती है जो इनको टोटल फ्लोट और जो फ्री फ्लोट, फ्री फ्लोट की अगर बात मैं बात करूँगा तो जो फ्री फ्लोट होती है इन दोनों को बिना अफेक्ट किए हम प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर देते हैं, ठीक है, बिना अफेक्ट किए कंप्लीट कर देते हैं प्रोजेक्ट को, वो होती है हमारी इंटरफेयरिंग फ्लोट। ये होती है टोटल फ्लोट, ठीक है, टोटल फ्लोट माइनस होती है, टोटल फ्लोट माइनस होती है interfering total float minus free float होती है, जो कि बिना अफेक्ट किए इस प्रोजेक्ट को करने होते हैं। अब मैं बात करूं डी ऑप्शन की, सी ऑप्शन की, इंडिपेंडेंट फ्लोट, ठीक है, इंडिपेंडेंट फ्लोट, इसका क्या कहना है, ये किसका मतलब क्या होता है? इंडिपेंडेंट फ्लोट वो होती है जो इतनी मिनिमम अवेलेबल टाइम होती है जो उनके किसी भी अर्लीस्ट टाइम, मान लो अगर कोई गिवन टाइम दे दी गया है, उस टाइम को भी जो गिवन टाइम दी गई उस टाइम को भी हम यहाँ आने से पहले, ठीक है, कंप्लीट करके और बिना अफेक्ट किए इस वाले प्रोजेक्ट को हम यहाँ पर पहुँच जाएँ, अपने नेक्स्ट प्रोजेक्ट पे आ जाएँ, वो हमारी इंडिपेंडेंट, मतलब वो इंडिपेंडेंट होता है कि उस मिनिमम टाइम में हमें कंप्लीट करना है और उस कंप्लीट प्रोजेक्ट को ही नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट हमें एक्टिविटी में हमें आ जाने हैं, ठीक है। अब मैं बात करूँ फ्री फ्लोट की। फ्री फ्लोट वो फ्लोट होती है जो इतना और जो किसी एक्टिविटी को, ठीक है, बिना अफेक्ट किए किसी भी इस एक्टिविटी को, जो यहाँ इंडिपेंडेंट फ्लोट में था कि मिनिमम था, यहाँ क्या कह रहा था इंडिपेंडेंट फ्लोट में मिनिमम फ्लोट की बात कर रहा था ना, लेकिन यहाँ कह रहा है कि इतना मैक्सिमम या इतना एक्स्ट्रा अवेलेबल टाइम होता है कि बिना इसके अर्लीस्ट जो यहाँ जो गिवन टाइम होती है उसको बिना अफेक्ट किए इस वाले को पे हम प्रोजेक्ट पे कंप्लीट कर लेते हैं। तो वही होती है हमारे फ्री। फ्री मतलब मेरे पास एक्स्ट्रा टाइम अवेलेबल होते हैं जिन्हें हम सक्सीडिंग एक्टिविटी को कंप्लीट करने से पहले हम अपनी टाइम को अचीव कर लेते हैं, ठीक है, उस प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग मेरे पास क्या होगा, बिना अफेक्ट के किसी सक्सीडिंग एक्टिविटी को हमारे पास जो भी अफेक्टेड टाइम होती है वो होती है हमारी टोटल फ्लोट होती है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपकी बहुत ज़्यादा पूछेगा इसलिए मैंने ये क्वेश्चन लेके आया था। अगर इस टॉपिक में थोड़ा दोबारा इस वीडियो को अगर एक बार न समझे तो दोबारा इस वीडियो को देख के क्लियर आउट कर लेना कि इस क्वेश्चन में क्या क्या रहा है और क्या क्या मैंने समझाए हैं, ठीक है। अब बात करो नेक्स्ट क्वेश्चन की, ठीक है। अब यहाँ कह रहा है कि इंटरफेयरिंग फ्लोट क्या होती है, आप इट इजी, तो मैंने बताया ना कि ऊपर इंटर इंटरफेयरिंग अब क्या होती है, इंटरफेयरिंग फ्लोट के बारे में मैंने बताया कि टोटल फ्लोट, ठीक है, माइनस फ्री फ्लोट होती है, यही होती है हमारी इंटरफेयरिंग फ्लोट होती है, ठीक है। तो मैं यहाँ बता चुका था, तो जो इनका डिफरेंस होता है पूछ रहा, तो हमारा क्या हो जाएगा total float minus free float, ठीक है। Difference between the total float and free float का ही होता है इंटरफेयरिंग फ्लोट होती है। अब यहाँ मैंने बता रखे हैं इसको। अब मैं यहाँ आपको क्वेश्चन एंड कर रहा हूँ और ये क्वेश्चन आपके बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट हैं और अब मैं कल बात करूँगा इसी पे नेक्स्ट क्वेश्चन ले, नेक्स्ट नए MCQ लेके, और साथ में आपको जो भी इसमें पीडीएफ प्रोवाइड किए जाते हैं उन्हें आप रीड करते रहना और अपनी तैयारी करते रहें, और साथ में जो भी प्रॉब्लम्स हो कमेंट सेक्शन में पूछते रहें, और अगर वीडियो कैसी लगी उस पॉइंट ऑफ व्यू अपने शेयर करते रहें कमेंट सेक्शन। थैंक यू, जय हिंद।